बार में नहीं मिली है इसके लिए एक लंबी यात्रा करने पड़ी है आजादी की यात्रा इस यात्रा में हजारों लाखों लोगों ने अपनी जान की कुर्बानी दी 1919 जुलियावाला पाग आज हमारी बैसाखी का दिन है लेकिन पूरा पंजाब बैसाखी नहीं मनाएगा हम सब बैसाखी नहीं मनाएगे हाँ हम सब बैसाखी नहीं मनाएगे हाँ हम बैसाखी नहीं मनाएगे जब तक हम अंग्रेजों को भारत से बाहर नहीं निकाल देते, पूरा पंचाब बैसाखी नहीं बनाएगा अच्छा, तो तुम सब हमारा विरोध करता है, भाग जाओ यहां से, इसका अच्छाब बहुती बुरा होगा हम नहीं जाएंगे, तुम लोग जाओगे, हमें नहीं, तुमको भारत से भागना होगा सुल्जर्स, फायर यह जमी हमारी, यह धर्ती हमारी, यह खेत हमारे अभी थोड़ी देर पहले, हमारी यह फसले लहरा रही थी, पर इन अंग्रेजों ने हमारी फसले बर्बाद कर दी इन अंग्रेजों ने एक ही जटके में, इस सब फसलों को काट दिया अंग्रेजों तुम्हारे इस अत्याचार से हम डरेंगे नहीं इस अत्याचार का बदला लेकर रहेंगे हम आजादी लेकर रहेंगे जलियावाला बाग हर इंदुस्तानी की आख नम कर गया इस कान में कितने मासूमों की आहुती चड़ गई इतनी हैवानियत से इंसानियत कतल कर दी गई जलियावाला बाग के हत्याकार ने आजादी की आग में गी लेने का काम किया मासूम और तों बच्चों के दर्ध बरी चीके और सिस्क्या एक गलाब का गूंज बनकर उपड़ी लाला राजपत राय, बगत सिंग, राजगुरू, शुबदेव सरी के प्रांतिकारियों ने भारत की इस जमी से विदेशी दरिल्बों को निकाल फेकने के मनसूबे मजबूत कर लिये 8 अपरें 1919, लाला राजपत राय के नत्रते में साइमन कमीशन के खिलाफ एक भारी जुलूस निकाल लगया Simon Commission, बबच जाओ Simon Commission, बबच जाओ Simon Commission, बबच जाओ मेरोगूफ Indian, तुमको हमाई बार समघ में नहीं आदी, stop this Simon Commission, बबच नहीं मांदा, आशे फिर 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 लाणा जी आप आगे बड़ो हम आपके साथ है लाला जी सब गर्श करो हम आपके साथ है लाला जी को तो बहुत गेरी चोट लगी है उनका सर फट गया है मेरे शरीर में लगी एक एक लाथी अंग्रेजी सरकार के कफन मैं कील का काम करेगी ये आजादी की लड़ाई रुखनी नहीं चाहिए ये जिम्मेदारी मैं तुम सब को सौब कर जा रहा हूँ आप आप लाला राजबत्राई की दर्दनाक मौत के बाद भगत सिंग, सुगदेव, राजगुरू वतर के इन मतवालों के खोन में ऐसा अबाल आया जिसका सामना करना अंग्रेजी सरकार के लिए मुश्कित हो गया अंग्रेजों को करारा जवाब देने के लिए स्कॉर्ट और सैंडर्स को मारने की रूप रेका रची गई सैंडर्स मारा गया, चारो तरफ तहलका मचा था, दिवारों पर लिखा था, लाला जी की मौत का बदला ले लिया गया है भगत सिंग समीट सभी वहां से फरार हो गए आठ अप्रेल उन्नेस सो उननक्तिस दिल्दी में ब्रिटिश सरकार की सेंट्रल लजिस्पलेटिव असेंबली की बैठक में दो बंधमाके की आवास सुनाय थी इन धमाकों ने अंग्रीजी हुकूमत को हिला कर रख दिया इस घटना को अंजान देने वाले भगत सिंग, राजगुरू और सुखदेव ने अपने आपको अंग्रीजों के हवाले कर दिया 1930 को अदालत ने अपना फैसला सुनाया मुल्जिम भगत सिंग, मुल्जिम राजगुरू, मुल्जिम सुखदेव को दफ़ा 121 और दफ़ा 302 के तहट एए अदालत तीनों को मुझलिम करार देती है और इस गुस्ताकी के लिए एए अदालत इन तीनों को सजाए मौत की सजा सुनाती है सर फरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना वाज़ू कातिल में है पुत्तर की हाल है तेरा, मैं चंगा हुमा, फिक्कर करने की कोई गल नहीं पुत्तर, मेरा दिल तेरी तरह पथर दिल नहीं होगा तेरी ये गला सुनके, मेरा कले जब फटे जा रहा है मा, मेरा दिल कोई पत्तर जैसा नहीं है, एक वतन परस्त का दिल है जो मेरे देश प्रेम के जजबे नो ताकत देता है बेटा, मेरा लाल मा, आज मेरी तपस्या पूरी होने जा रही है जे तू रोई, तो मैंनो तब ख्लीफ होई है सोच तेरा पुत्तर, आज शादी करने वास्ते जा रहा है फर्क केवल इतना है, वो घोडी पर नहीं फासी पर चड़ने वास्ते जा रहा है आज तू क्रांतिकाई की मा है कल तू एक शहीद की मा होगी मा पुत्तर, भागत तू इतनी छोटी उम्र में हम सब को छोड़के चला जाएगा तूने जन्दगी में देखा ही क्या है पुत्तर मैंने अपनी मा देखी है जिसने मुझे एक ही बात बताई है कि बेटे अपने देश के लिए एक बार मरना सौ बार जन्म लेने के बराबर होता है अच्छा मा अब आशिरवाद दे आखरी बार विदा लेने का समय आ गया है भागत मेरे लाल भागत सेंग तूमारी को आखरी खाईश हमारे हाथ खोल दिये जाए हम दीन और दोस एक दूसरे से गले मिलना चाहते है उनके हाथ खोल दिये जाए हुआ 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 ह हर एक नौजवान के मन में आजादी की नई उमंग हिलोरे लेने लगी अंग्रेजो भारत छोडो का नारा जोर पकड़ रहा था सबने एक आजाद भारत का सपना देखना आरम कर दिया था हर कोई अपने अपने ढंग से इस महा यग्य में अपनी आहोती दे रहा था सुभाष चंद्र बोस, रानी लक्ष्मी भाई, तात्या टोपे और मंगल पांडी जैसे सही दो की कुर्बानी रंग लाइए 15 अगस 1947 को बायत आजाद हुआ हराओ मताडी जैसे सही दो कि लिग जी जगा हंद्राल हंदार हंदार हंदार